यह एक ठंडा कोहरा भरा दिन है। ayodhya के साकेत कॉलेज में बीए अंतिम वर्ष का छात्र 20 वर्षीय वैभव श्रीवास्तव जल्दी में है, क्योंकि वह आखिरी कुछ समाचार पत्रों को वितरित करने के लिए रामपथ पर तेजी से साइकिल चला रहा है। यह उसका सुबह का अंशकालिक काम है। कॉलेज समय से पहले लग जाता है। इस काम से उन्हें प्रति माह एट थाउजेंड रुपए मिलते हैं, जो तीन लोगों के परिवार का भरण पोषण करने के लिए पर्याप्त है। वैभव श्रीवास्तव कहते हैं, एक साल में जैसे ही मुझे अपनी स्नातक की डिग्री मिलेगी, मुझे यह तय करना होगा कि मैं यही रहूँगा या बाहर जाऊँगा। यह अंशकालिक काम जीवन भर नहीं चल सकता, लेकिन फिर मुझे अपनी माँ और बहन के बारे में सोचना चाहिए, जो पिता के निधन के बाद मुझ पर निर्भर है। देखिए क्या होता है, लोग तो कह रहे हैं अब दोनों हाथों में लड्डू है और यह हमारे जीत की स्थिति है। वैभव को यह जानने में कुछ समय लगेगा कि उसके पास दोनों हाथों में लड्डू कब होगा। इसका मतलब है मंदिर शहर पर बढ़ते ग्लोबल फोकस का, जिससे उसके जैसे शिक्षित युवा के लिए बेहतर अवसरों में तब्दील होने की उम्मीद है। सरकारी अधिकारियों का कहना है कि मंदिर शहर में पहले ही एट नए होटल खुल चुके हैं और 25 अन्य के प्रस्ताव प्राप्त हुए हैं। एक नए इंटरनेशनल एयरपोर्ट और एक पुनर्निर्मित रेलवे स्टेशन का उद्घाटन किया गया है। एक आयुर्वेद शहर, wax museum, entertainment centre, marriage hall और हेरिटेज वॉक के साथ एक नई टाउनशिप आने की उम्मीद है। 30,508 करोड़ की लगभग 178 परियोजनाएँ हैं, सभी अलग-अलग समय सीमा पर चल रही है। ये सभी बेहतर संभावनाओं की भावना को बढ़ाते हैं, जो वर्तमान में वैभव जैसे शहरी युवाओं या आठवीं कक्षा पास विश्राम वर्मा जैसे युवाओं के दोनों हाथों में लड्डू के सपने को साकार कर रहे हैं। और एक स्वयंभू गाइड है जो मंदिर भ्रमण की पेशकश करने के लिए तैयार है। स्थानीय स्कूलों की कुछ छात्राओं ने सड़क पर रंगोली बनाई है, जबकि लता मंगेशकर चौक के पास दीवारों पर रामायण की पंक्तियां लिखी हुई है, जो एक सेल्फी पॉइंट के रूप में उभरा है और स्थानीय लोगों के बीच काफी लोकप्रिय है।
चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।